नम्मर वन चानल के नम्मर वन शो साजश में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सपना शुक्ला साजश में आज बात इसराइल को लगे एक बहुत बड़े जट्के की करते हैं इरान के एक बड़े हत्यार ने इसराइल के युद में एंट्री माली है नेतन याहू को इस हत्यार के बारे में जब से पता चला है उनकी नहीं पूरे इसराइली सेना की नींद उड़ गई है अब डर है कि एरान ने अगर युद में एंट्री कर ली तो इसराइल कुद को कैसे बचाएगा इसराइल को एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, दस बीस नहीं, सौ दो सो नहीं, बलकि 358 मौत देना चाहता है इरान इसराइल के सामने इतने दुश्मन खड़े हो गए हैं कि उसे 358 मौत देना चाहते हैं इसराइल ने घाज़ा पर जितने बम गिराएं हैं, उसका बदला 358 मौत से लेना चाहते हैं 358 मौत के क्या माइने हैं? 358 मौत का खौफ कितना ज़्यादा है? यह इस सुवत इसराइल के चारों तरफ यमराज बन कर मतरा रहा है यहां हिजबुल्ला भी है, इरान भी है, खुथी भी है और अब इराक का वो मिलीशिया भी है जिसने अमेरिका का जीना मुश्किल कर दिया है आखिर 358 मौत है क्या? और इसराइल क्यूं इससे घबराया हुआ है? क्योंकि यह एक ऐसा हत्यार है जो इरान से निकल कर अब हिजबुल्ला के पास पहुँच गया है खुथी इसे लगातार फायर कर रहा है 358 मौत की मिस्टरी अब खुल कर सामने आ गई है इसी मिसाइल से या कहें ड्रोन से हिजबुल्ला ने इसराइल के बहुत बड़े सीक्रिट एजेंट को मार गिराया है हिजबुल्ला के महासचेव हसन नसरल्ला ने कहा था कि वो इसराइल के खिलाफ उनका हर विकल्प तयार है और इसी का हिस्सा है 358 मौत ये है जमीन से आस्मानी टार्गेट्स को खत्म करने वाली 358 मिसाइल और ये बांट रही है 358 मौत हिजबुल्ला ने इसी मनराने वाली मिसाइल से इसराइल के बहुत ही खास ड्रोन हरमेज को मार गिराया हरमेज 450 इसराइल का बहुत ही भरुसेमन ड्रोन है जिससे एंटी टैंक मिसाइल फायर की जाती है जब ये ड्रोन लेबनन के आस्मान में पहुँचा तो हिजबुल्ला ने उस पर 358 मौत माटने वाली मिसाइल फायर की और देखिए क्या नतीजा निकला ये इरान का वो हर्फन मौला हथियार है जिसे ड्रोन भी कहा जाता है ये इरान की मिसाइल भी है जो इरान की ड्रोन टेकनलोजी को मौत बरसाने वाली सबसे नई तकनीक साबित कर रही है इरान से निकली 358 बॉन इसरेल के खुफिया मिशन को दुआ दुआ कर रही है ये मिसाइल भी है और डून भी ये कैसे अपने टार्केट को खत्म करती है इसकी तक्नीक की बहुत बारीक बातें समझ लीजे 358 नाम की ये मिसाइल एक डून की तरह काम करती है जो फायर करने के बाद आस्मान में आठ नंबर के आकार की तरह गश्ट लगाते रहती है और जैसे टार्गेट इसकी जट में आता है ये उस सिजा कर टकरा जाती है 358 मिसाइल में आगे की तरफ लगा इंफ्रा रेड सेंसर इसे टार्गेट की भनक देता है और फिर ये अपने निशाने की तरफ बढ़ जाती है ये एक ड्रोन से तेज रफतार से चलती है जबकि एक मिसाइल के मुकाबले में इसकी स्पीड कम होती है अमेरिका से लेकर यूरोप तक इसी मिसाइल की बात कर रहा है इजराइल में भी यही मिसाइल चर्चा में है हजबुला ने जब से इसराइल का ڈोन मार गिराया है तब से लेबनान के आसमान में चिंगारी की नए शुरुआत हुई है जो इस जंग के दाइरे को और बढ़ा सकती है इस बीच इरान से एक नई तस्वीर वारल हो रही है यह है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामने की जो इरान के घाजा नाम के ड्रोन को देखने पहुँचे है इस ड्रोन को इरान का सबसे पाउरफुल लीडर क्यों देख रहा है इस वक्त पूरी दुनिया में इसके मतलब निकाले जा रहे है इरान ने घाजा नाम का जो ड्रोन बनाया है यह 2000 किलोमेटर के दाइरे में उपरेट कर सकता है यह 35 घंटे तक 300 किलोमेटर प्रती घंटे के रफदार से ओडान भर सकता है 35,000 फीट की उच्छाई तक ओड़ सकता है और सबसे ख़दरनाक बात यह 13 मिसाईल लेकर ओड़ सकता है ठीक ऐसे ही अपने हथियार इरान ने रूस को भी दिखाये थे जब 19 सितंबर को रूस के रक्षा मंतरी सरगेई शोईगू ने इरान का दोरा किया था यह दोरा बहुत सीक्रेट रखा गया हलाकि जो दस्वीनी सामने आए उसमें यह साफ हो गया कि सरगेई शोईगू इरान की खास-खास मिसाईल देखने तेरान आये इरान ने उनके सामने अपने एक-एक हथियार की डीटेल रखी इसमें ड्रोन भी थे और बलेस्टिक मिसाईल भी ठीक वैसे हथियार जो रूस को यूकरेन में लड़ने के लिए चाहिए इरान के एरोस्पेस फूर्स के कमांडर ब्रिगेडिया जनरल आमिर अली हाजी जादे साथ-साथ थे और वो बता रहे थे कि रूस को क्या लेना चाहिए किस हथियार से उनकी जरूरत पूरी हो सकती है तब शोईगो ने 358 नाम के इस मिसाइल में बहुत दिल्चस्पी दिखाई और इरान के अफसरों ने भी बताया कि सथियार से वो यूकरेन के ड्रोन और क्रूज मिसाइल को खत्म कर सकते हैं ऐसा हथिया जिसमें पोतिन को भी दिल्चस्पी है वो बहुत बड़ा कहर बरपा सकता है इसमें कोई शक नहीं 358 की रेंज अब इरान से लेकर यूकरेन और यूकरेन से लेकर इस्रेल तक हो गई है ये बात साफ है कि 358 मौत वाकई इस्रेल में मौत मांटने के लिए तयार की गई है जब से इरान की मिसाइल का खत्रा बढ़ा है तब से इसराइल की ड्रोन एक्टिविटी कम हो गई है जाहिर है कि नेतनियाहू अब ये जानते हैं कि अगर हिजबुल्ला को रोकना है तो सिर्फ ड्रोन से काम नहीं चलेगा क्योंकि लेबनान के आस्मान में 358 वाली मौत मनरा रही है इस वर्त पश्यमेश्या में युद्ध की जो आग लगी हुई है घाजा पर बंबारी के बीच हमास और इसरेल के बीच जिस तरह की टकर हो रही है उसमें अब नया खत्रा इसरेल और लेबनान का बॉडर भी है यहां भड़की शोले अब युद्ध की इस आग को दस गुना भड़का सकते हैं और अब दुनिया में सिर्फ चार लोग इसे कंट्रोल कर सकते हैं पहले हैं इसरेल के प्रधान मंत्री बेनमीन नितनियाहू दूसरे हैं ऐरान के रजशबदी अब्राहिन रईसी तीसरे हैं अमेरिका के रजशबदी जो बाइडन और चौते हैं यॉरप से लेकर अमेरिका तक सबको हिला देने वाले रूस के रजशबदी व्लादेमिर पोटेंड लेकिन इस वक्त सबसे ज़दा एक्टिव एरान है एरान ने हजबॉल्ला और यमन के हुथी विद्रोयों तक इतने हथियार पहुचा दिये हैं कि अगर इस्रेल ने घासा पर बंबारी नहीं रोकी तो हिजबॉल्ला और हुथी दोनों इस्रेल पर बंब बन कर फड़ सकते हैं ये बात नितन्याहू भी जानते हैं इस वक्त लेबनन और इस्रेल के मौत वाले बॉर्डर पर हिजबॉल्ला का पूरा कंट्रोल है हिजबॉल्ला अब ऐसी मिसाइल फायर कर रहा है जिसके आगे इस्रेल के टैंक तोप रगड़ते हुए नजर आ रहे हैं हिजबॉल्ला ने निकाली है तीन बहुत ही खतरनाक एंटी टैंक मिसाइल और मल्टी बैरल रॉकेट लॉंचर यह मिसाइल इरान से सप्लाई की जाते रही है और ऐसी मिसाइलों का हिजबॉल्ला के पास बहुत बड़ा जखीरा है हिजबुल्ला तीन तरह की एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल इस्तिमाल कर रहा है ये है कॉर्नेट इसकी रेंज 5 किलोमीटर तक है ये रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देहलाविया तयार कर चुगा है और ऐसी बहुत सी मिसाइल अब हिजबुल्ला के पास है दूसरी है बीजियम 71 टो एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल रेंज है 3 किलोमीटर ये अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसकी नकल इरान तयार कर रहा है और उसने हिजबुल्ला को सप्लाई की है तीसरी है 85 कॉंकोर्स रेंज 4 किलोमीटर ये भी रूस ने बनाई है और अब इरान में ये तोसान नाम से तयार की जाती है तीनों मिसाइल बहुत ही घातक है और जिस तरह से इन्होंने इसरेल के अक्टे उड़ाए हैं उससे ये बात साबित हो जाती है ये भूला का दाब की उसका हर हमला इसरेल को मुफू जबाब है है तीन फिल ऐायाम कलील मादी जाती है मजज जड़ी जड़ीदा मिन अटनियाहू, मिन गलंट, मिन गनेट्स, मिन आखरीन बातिजाह लबना कुल मिलाकर ये बात साफ है कि अब हिजबल्ला 358 मौत के साथ इसरेल पर हमला कर रहा है दक्षन लेबनन और उत्तरी इसरेल के बीड जो बोर्डर है वहां तनाव बहुत ज्यादा है, कब कहां बंपटेगा, कहां धमाका होगा ये या तो हिजबल्ला जानता है या फिर इसरेल की सेना वैसे यहां के लोगों को भी पता है कि बहुत जल्दी युद्ध का एपी सेंटर गाजा से निकल कर लेबनन तक पहुँच सकता है यहां तैनाद सन्युक्त राश्र की सेनाएं भी अलर्ट मोड पर है, लगातार पेट्रोलिंग हो रही है तकफनो बतारोत रबोचल खिसलनो मेखबलीम गबीम वानिशाव ओमर, इम खिसबाला इफखर लिकनस लमिल्खमा, इम खिसबाला इफखर लिकनस लमिल्खमा, वु यासे अट ताओध खया लगा इसरेल की सेना ने अपना गोला बारूट तयार रखा हुआ है, तोपों से जो गोले फायर किये जाए हैं, वो पहले से ही रेडी मोड में रखे गए है, इसरेल की रेजर्फ पोर्स भी आसपास के इलाखों में तैना थे, हालाग 2006 के बाद जैसे बनते हुए नजर आ रहे है और अब हिजबुला के हमलों के बाद सब की नजर इरान पर है